हेलो दोस्तों, delhi police head constable ministerial का आंसर की कल फाइनली जारी कर दिया गया है और मैंने आप सभी से कहा था कि आंसर की आप सभी को एक नवंबर या दो नवंबर को देखने को मिल जाएगा। तो आंसर की फाइनली आ चुका है और लगभग सभी कैंडिडेट अपना आंसर की चेक कर चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं कि आंसर की आने के बाद delhi police head constable ministerial का फिजिकल के लिए cut off कितना जा सकता है, यानी कि कितने नंबर वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए हो सकता है। साथ ही इससे पहले जो delhi police head constable ministerial की भर्ती आई थी उसका फाइनल cut off कितना गया था और फिजिकल के लिए cut off कितना गया था, इसके बारे में भी जानने वाले हैं। इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो delhi police head constable ministerial का आंसर की चेक करने के लिए लिंक कल शाम पाँच बजे एक्टिवेट करा दिए गए हैं और ये लिंक सात ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी कि सात नवंबर शाम पाँच बजे तक एक्टिवेट रहेंगे, यानी कि सात नवंबर शाम पाँच बजे तक आप सभी अपना आंसर की चेक कर सकते हैं। अगर आप सभी ऑब्जेक्शन करना चाहते हैं तो पर क्वेश्चन आप सभी को हंड्रेड रुपये लगने वाले हैं और ऑब्जेक्शन आप सभी सात ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी कि सात नवंबर शाम पाँच बजे तक कर सकते हैं। अब फिजिकल के लिए कंपटीशन देखते हैं कि कितने में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। तो इस बार आप सभी को पता है कि टोटल पोस्ट की संख्या आठ सौ पैंतीस है, जिसमें कि मेल के टोटल पाँच सौ उनसठ पोस्ट है, वहीं फीमेल के टोटल दो सौ छिहत्तर पोस्ट है। टोटल फॉर्म की बात करें तो टोटल तेईस लाख अंठावन हज़ार पाँच सौ पैंतीस फॉर्म भरे गए थे। अगर एपीएड कैंडिडेट की बात करें तो इसमें से आठ लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ सतहत्तर कैंडिडेट ही एग्जाम में एपीएड हुए हैं। अगर रिजल्ट की बात करें तो वैकेंसी के 20 गुना कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। तो टोटल 835 पोस्ट है, इसके 20 गुना यानी कि 16,700 कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल टेस्ट के लिए किया जाएगा। अगर कंपटीशन की बात करें तो कंपटीशन बावन का है, यानी कि बावन में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। तो बावन में से एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए होने वाला है। तो अब चलिए जानते हैं कि इससे पहले जो delhi police head constable ministerial की भर्ती आई थी उसका फाइनल cut off कितना गया था और फिजिकल के लिए cut off कितना गया था। तो सबसे पहले फिजिकल के cut off यानी कि रिटन टेस्ट के cut off की बात करें तो पिछले बार जनरल कैटेगरी का अस्सी गया था, ओबीसी का सतहत्तर गया था, एससी का सत्तर गया था, वहीं एसटी का बासठ गया था। लेकिन पिछले बार जो एग्जाम लिया गया था उसमें नेगेटिव मार्किंग वगैरह नहीं थे, लेकिन इस बार आप सभी को पता है कि नेगेटिव मार्किंग 0.5 रखे गए थे। उसके बाद अगर फाइनल cut off की बात करें तो final cut off general category का निन्यानवे गया था, ओबीसी का बिरानवे गया था, एससी का सतासी गया था, एसटी का छिहत्तर गया था और ये फाइनल cut off 125 नंबर में था, क्योंकि 100 नंबर का रिटन टेस्ट हुआ था, उसके बाद 25 नंबर का टाइपिंग टेस्ट हुआ था, यानी कि टोटल 125 नंबर में कैटेगरी वाइज इतना cut off गया था। और इस बार भी 100 नंबर का रिटन टेस्ट हुआ है, उसके बाद 25 नंबर के टाइपिंग टेस्ट होने वाले हैं, यानी कि टोटल 25 नंबर के अनुसार ही आप सभी का मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। अब बात करते हैं कि पिछले बार के मुकाबले इस बार का cut off कम क्यों जाएगा। तो पिछले बार निगेटिव मार्किंग वगैरह नहीं थे, लेकिन इस बार आप सभी को पता है कि 0.5 निगेटिव मार्किंग रखा गया था, जो कि बहुत ही कम एग्जाम में देखा जाता है। 0.5 निगेटिव मार्किंग ना के बराबर एग्जाम में देखा जाता है और निगेटिव मार्किंग के कारण cut off में बहुत ही ज़्यादा अंतर देखने को मिलता है, क्योंकि एसएससी जीडी की जो 2018 में भर्ती आई थी उसमें निगेटिव मार्किंग वगैरह नहीं रखे गए थे, लेकिन 2021 में जो एसएससी जीडी की भर्ती आई थी उसमें निगेटिव मार्किंग रखे गए थे, जिसके कारण 2018 के cut off के मुकाबले 2021 में cut off 13 से 15 नंबर कम गए थे, जबकि 2018 के पोस्ट की तुलना में 2021 में पोस्ट की संख्या आधे से भी कम था, फिर भी 2018 के cut off की तुलना में 2021 में cut off 13 से 15 नंबर कम गए थे, क्योंकि 2018 के एसएससी जीडी में निगेटिव मार्किंग नहीं रखे गए थे, जबकि 2021 के एसएससी जीडी में निगेटिव मार्किंग रखे गए थे। तो निगेटिव मार्किंग रहने के कारण पिछले बार के मुकाबले इस बार आप सभी को cut off कम देखने को मिलेगा। और आंसर की आने के बाद बहुत से कैंडिडेट के नंबर 45 से 60 के बीच ही आ रहे हैं। तो अब चलिए जानते हैं कि इस बार फिजिकल के लिए cut off category wise male और फीमेल का कितना जा सकता है। तो सबसे पहले मेल कैंडिडेट की बात करें तो अगर आप लोग जनरल मेल कैंडिडेट हैं, अगर आपके बासठ से लेकर पैंसठ के बीच नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का पूरा चांस है कि आपका सिलेक्शन फिजिकल के लिए हो जाएगा। उसके बाद ओबीसी की बात करें तो अगर आप सभी ओबीसी मेल कैंडिडेट हैं, अगर आपके उनसठ से लेकर बासठ के बीच नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का पूरा चांस है कि आपका सिलेक्शन फिजिकल के लिए हो जाएगा। एससी की बात करें तो अगर आप सभी के चौवन से लेकर संतावन के बीच नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का पूरा चांस है कि आपका सिलेक्शन फिजिकल के लिए हो जाएगा। एसटी की बात करें तो अगर आप सभी के पचपन से लेकर तिरपन के बीच नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का पूरा चांस है कि आपका सिलेक्शन फिजिकल के लिए हो जाएगा। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो अगर आप सभी के अंठावन से लेकर इकसठ के बीच नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का पूरा चांस है कि आपका सिलेक्शन फिजिकल टेस्ट के लिए हो जाएगा। फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो मेल कैंडिडेट के कैटेगरी वाइज cut off से अगर आप सभी के पाँच नंबर तक कम आ रहे हैं तो आप सभी का पूरा चांस है कि आपका सिलेक्शन फिजिकल टेस्ट के लिए हो जाएगा। मेल और फीमेल अगर आप सभी के कैटेगरी वाइज इतने नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का सिलेक्शन फिजिकल टेस्ट के लिए हो सकता है। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। आगे की वीडियो में जानने वाले हैं कि delhi police head constable ministerial का रिजल्ट कब तक आ सकता है। इसके लिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद।